कांग्रेस प्रत्याशी Dharam Singh Chhokkar एक बार फिर Samalkha सीट पर जीत का परचम लहराने के लिए मैदान में कूद चुके हैं। नामांकन भरने के बाद Dharam Singh Chhokkar गांव-गांव चुनाव प्रचार के लिए जा रहे हैं, जिसके तहत आज धर्म सिंह ने कई गांवों में जनसभाएं की, जहां ग्रामीणों ने फूलमाला पहनाकर उनका जोरदार स्वागत किया। ग्रामीणों को संबोधित करते हुए Dharam Singh Chhokkar ने कांग्रेस के शासनकाल की याद दिलाई और Samalkha हलके में कराए गए अपने कामों को गिनाया। उन्होंने बताया कि मैंने अपने हलके Samalkha में कॉलेज, हॉस्पिटल, स्टेडियम, सड़कें और कई विकास कार्य करवाए थे, लेकिन बीजेपी के 10 वर्ष की सरकार में सिर्फ जनता को झूठे वादे करके बरगलाया गया और Samalkha की लगातार अनदेखी की गई।
सुशील कुमार जी और मंच पर आसीन गांव के सभी बुजुर्गों, नौजवान साथियों और हमारे इस वार्ड से आए जो आपने कुछ दिन पहले चुनकर भेजे हैं, राजू देरा जी जिला पार्षद, संजय बेनीवाल जी चेयरमैन, सभी हमारे लोग साथी उपस्थित हैं। डब्बू जी हमारे पहलवान जी रोहतक से भी हमारे बीच में पहुंचे हैं, हमारे साहिल खुराना जी हैं, सभी साथियों। देखिए, जैसे सरपंच साहब कह रहे हैं, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती। 9 से 14 सरकार हमारी रही और 9 से 14 सरकार रही। मैंने अपने कार्यकाल में जो काम किए सबके सामने है, चाहे कॉलेज हो, हॉस्पिटल हो, सीएससी हो, स्टेडियम हो, पावर हाउस हो, 100-100 गज के प्लाट हो, बीपीएल कार्ड हो, उनको बनाने के लिए 1-1 लाख रुपए देने की बात हो, सीएससी हो, स्टेडियम हो, आईटीआई हो, ये मैंने कोई भी नेता यहाँ आए और उससे पूछे आपसे, अगर मारा जो तना हल्के में काम करा वो मुझे बताओ, मैं आ गया, मैंने ये काम करा हल्के में भाई, ये पूरे ये तो बहुत कर रखे, लेकिन ज्यादा लिखवा तो किताब भर जाएगी, पढ़ेगा कोई नहीं। ये मोटे मोटे 20-20, 25-25 करोड़ से ऊपर ऊपर के काम है, कई हजार करोड़ के काम है इस कागज में।
कांग्रेस प्रत्याशी Dharam Singh Chhokkar ने इस मौके पर कहा कि पूरे Haryana में बदलाव का माहौल है और जनता ने बीजेपी को सत्ता से उखाड़ फेंकने का मन बना रखा है। उन्होंने कहा कि Haryana में अब कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है, जिसके बाद फिर से Haryana को नंबर 1 और Samalkha को विकास के क्षेत्र में फिर से चमकाने का काम किया जाएगा। Samalkha से कपिल शर्मा, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।